नमस्कार दोस्तों, इस समय की बेहद बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। आप लोगों को खबर बताते चलें, लगातार केंद्र की मोदी सरकार बैकफुट पर नजर आ रही है पूर्व राज्यपाल के खुलासे के बाद। जी हां दोस्तों, लेकिन वहीं दूसरी तरफ पूर्व राज्यपाल के खुलासे के बाद यहां पर गोदी मीडिया से यह खबर गायब हो चुकी है। गोदी मीडिया यह खबर दिखाने को तैयार नहीं है। विपक्ष ने केंद्र की मोदी सरकार से जवाब मांगा है। पुलवामा हमले के बाद पीएम मोदी ने मुझे चुप करा दिया, बीजेपी के नेता सत्यपाल मलिक के सनसनीखेज खुलासे। जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर सीधे तौर पर निशाना साधा है। एक निजी चैनल को दिए गए साक्षात्कार में उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी को भ्रष्टाचार से कोई खास नफरत नहीं है। यहां तक कि पीएमओ का नाम लेकर के ही पीएम के आसपास के लोग भ्रष्टाचार करते हैं। पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने यह भी दावा किया है कि फरवरी 2019 में हुए पुलवामा आतंकी हमले में केंद्रीय गृह मंत्रालय की बहुत बड़ी गलती थी। इस दौरान सत्यपाल मलिक ने यह भी कहा है कि पुलवामा में हुए हमले पर पीएम मोदी और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने मुझे शांत रहने के लिए कहा था। ये यहाँ पर बड़ा ही खुलासा कर दिया पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने, लेकिन भाजपा की तरफ से इस पर कोई भी बयान नहीं आया और गोदी मीडिया ने भी इस खबर को दबा दिया। गोदी मीडिया इस खबर को दिखाने को तैयार नहीं है। इस पूरे मामले को लेकर के अब विपक्ष हमलावर हो गया है और विपक्ष का कहना है कि हमारे देश के 40 जवान इस हमले में शहीद हुए, जवाब तो अब देना ही पड़ेगा प्रधानमंत्री मोदी को सीधे तौर पर पूर्व राज्यपाल के खुलासे के बाद, क्योंकि उस समय यहां पर जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ही थे और उन्होंने ये यहाँ पर बड़ा खुलासा कर दिया है। दोस्तों, आप लोगों की क्या कुछ राय है खबर को लेकर के कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि आप सभी के दोस्त भी इस खबर को जान सकें, क्योंकि गोदी मीडिया ने इस खबर को पूरी तरह से दबाया हुआ है। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।